करेंगे। सबसे पहले इसके कंटेंट को हम ध्यान देते हैं। यह है क्या, कब, कहाँ और कैसे, पहला चैप्टर है। दूसरा है आरंभिक मानव की खोज में, तीसरा है भोजन संग्रह से उत्पादन तक, चौथा है आरंभिक नगर, पांचवा है क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें, छठा है राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य, और सातवां है नए प्रश्न नए विचार, और अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। नौवां है खुशहाल गांव और समृद्ध शहर, दसवां चैप्टर है व्यापारी राजा और तीर्थयात्री, और ग्यारहवां चैप्टर है नए साम्राज्य और राज्य, बारहवां है इमारतें चित्र और किताबें। तो आइए हम शुरू करें इसके पहले चैप्टर को। तो सबसे पहले पहले चैप्टर को पढ़ने से पहले हम इसके देखेंगे अभ्यास को, और अभ्यास से पता लगाने की कोशिश करेंगे कि आखिर इसमें इम्पोर्टेंट है क्या, और उसके बाद हम आगे इसमें देखेंगे। देखिए जैसे यहाँ पे दिया है नर्मदा घाटी, मग, नर्मदा घाटी, मगध, गा, गारो पहाड़ियाँ, नर्मदा घाटी, मगध, गारो पहाड़ियाँ, सिंधु तथा इसकी सहायक नदियाँ, गंगा घाटी, पांडुलिपि और अभिलेख, और इसके बाद पुरातत्वविदों द्वारा पाई जाने वाली वस्तुओं की एक सूची। पुरातत्वविद क्या होते हैं पहले ये, ये भी जा, जानने की कोशिश करेंगे। साधारण स्त्री पुरुष और अपने कार्य का विवरण क्यों नहीं रखते थे। फिर उसके बाद शिल्पकार, शिल्पकार क्या होता है। फिर उसके बाद किन किन विषयों पर लिखी गई थी अतीत में यानी पुराने समय में, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से इसमें यह है। और उसके इसके साथ साथ इसमें देखिए क्वेश्चन से, चूँकि छठी कक्षा के बच्चों की अगर बात करें तो उनको क्वेश्चन से इतना मतलब नहीं होता, फिर भी आप देखिए थोड़ा तिथियों से मतलब की बात करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इतिहास और तिथियाँ, इतिहास में तिथियाँ बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें ईसा मसीह के जन्म से पहले के लिए ईसा पूर्व या बीसी अंग्रेजी में प्रयोग करते हैं यानी बिफोर क्राइस्ट, और एडी हिंदी में ईस्वी लिखा होता है यानी कि एडी का मतलब होता है एनो डोमिनी। अब एडी की जगह पे सी यानी कॉमन एरा और बीसी की जगह पे बीसी बिफोर कॉमन एरा शब्दों का प्रयोग किया जाने लगा है, और वर्तमान से पहले वर्तमान, तो इस तरह की चीज़ के चीज़ों का प्रयोग होने लगा है। उसके बाद आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। और कोशिश करूंगा कि फटाफट फटाफट सा, बहुत सारे वीडियो मैं आप लोगों को देख दे पाऊँ।
अब चूंकि अब देखिए आइए आगे बढ़ते हैं, तो ये चीज़ों को तो पता नहीं करना है, ये सिक्स क्लास के बच्चों को समझाने के लिए दी गई होती है, कैसे पता लगाए। आगे देखिए, अतीत के बारे में अगर बात करें तो हम आखेटकों, आखेटकों यानी कि शिकारियों, पशुपालकों, कृषकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकारों, संगीतकारों या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। हम ये भी पता कर सकते हैं कि बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, यानी कि इतिहास के अध्ययन से आप इन सब के विषय में जान सकते हैं। साथ ही आप ये भी जान सकते हैं कि लोग कहाँ रहते थे। अगर बात करें तो नर्मदा नदी, सबसे पहले नर्मदा नदी, आइए मैप में देखते हैं नर्मदा नदी आखिर है कहाँ। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी अगर बात करें तो ये गुजरात का कंडीशन है, ये गुजरात है, गुजरात और यहाँ, यहाँ पे ये गुजरात है, गुजरात के से जस्ट नीचे यानी दक्षिण में ये नर्मदा नदी है। और नर्मदा नदी की जब बात आ रही है तो नर्मदा नदी में आखिर हुआ क्या था उसको देखते हैं। यहीं पर लोग जो है ना इसी नदी के तट पर रह रहे हैं, रह रहे थे और कुशल संग्राहक थे। संग्राहक मतलब होता है जो किसी चीज़ को का संग्रहण करे, यानी कि जो गैदरर, जो गुड्स गैदरर इसको अंग्रेजी में कहते हैं। आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे। जड़ों, फलों और जंगल के अन्य उत्पादों की यही से संग्रह किया करते थे। जानवरों का शिकार भी करते थे। अब देखो यहाँ पे और बात की गई है उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पहाड़ियाँ। तो उत्तर पश्चिम, भारत के उत्तर पश्चिम, अब देखिए किरथर और सुलेमान पहाड़ियाँ। अब देखिए आपको बिल्कुल दिख रहा होगा यहाँ पे ये है सुलेमान और ये है किरथर। यहीं पे 8000 वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों को उपजाना आरंभ किया। तो 8000 साल पहले गेहूं और जौ की फसल को उपजाना प्रारंभ किया कहाँ? सुलेमान और किरथर। अगर आप बात करें सुलेमान और किरथर कहाँ है इस समय, तो इस समय कहेंगे वर्तमान पाकिस्तान में है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं फटाफट। उन्होंने भेड़, बकरी और गाय बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। तो सबसे पहले उन्होंने क्या क्या पाला? गाय, गाय बाद में पाला, भेड़, बकरी, गाय, बैल। फिर उसके बाद गांव में रहते थे। उत्तर पूर्व की अगर बात करें तो गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों, उत्तर पूर्व में गारो पहाड़ियाँ हैं। यहाँ पे छोटी छोटी दो तीन पहाड़ियाँ हैं, गारो, खासी, जयंतिया। यहाँ पे मुख्य है इतिहास की दृष्टि से गारो, और यही गारो यहाँ पे ये गारो है। और मध्य भारत में देखिए विंध्य है, यहाँ पे यह है, यह है विंध्य पहाड़ियाँ। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि यहीं पे कृषि का विकास हुआ था। ये दोनों ऐसी जगह हैं जहाँ पे चावल सबसे पहले उपजाया गया था।
कौन सी जगह है? तो विंध्य के उत्तर में ये स्थित है। विंध्य यानी कि ये विंध्य पहाड़ी है, ये वाले इस वाले क्षेत्र में सबसे सर्वप्रथम चावल उपजाया गया था। आगे बढ़ते हैं, सिंधु और उसके सहायक नदी। अब देखिए सिंधु और सहायक नदियों की बात करें तो देखिए सिंधु और इसकी सहायक नदियाँ हैं ये झेलम, चेनाब, रावी, सतलुज और ब्यास, ये इनकी सहायक नदियाँ हैं। सहायक नदियाँ किन्हें कहते हैं? तो जो नदी एक बड़ी नदी नदी में मिल जाती है उन्हें सहायक नदियाँ कहते हैं, ये तो हम जानते ही हैं। लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। गंगा व इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व हुआ। अब गंगा और उसकी सहायक नदी सोन, तो अब देखिए यहाँ ये आप देख रहे होंगे, यहाँ से ये गंगा नदी है, ये गंगा नदी है और इसकी ये सहायक नदी यहाँ पे है, ये है सोन, सोन नदी है। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास के क्षेत्र प्राचीन काल में मगध नाम से जाने जाते जाना जाता था। यानी कि यह यहाँ देखिए गंगा है, गंगा का ये वाला क्षेत्र जो है इसको मगध नाम से जाना जाता था और उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था। देश के अन्य राज्यों हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी।